हेलो दोस्तों, Free Indian Coaching में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में हम लोग कक्षा 9वीं अगस्त माह का हिंदी का पेपर सॉल्व करने वाले हैं। कंप्लीट सॉल्यूशन आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। इसके पहले हम लोग गणित और इंग्लिश का पेपर सॉल्व कर चुके हैं, जिसकी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में हम हिंदी का कंप्लीट सॉल्यूशन देखेंगे, जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है सही विकल्प। इसमें फर्स्ट दिया गया है हकीकत में किस्मत किसे कहते हैं, तो मेहनत को किस्मत कहते हैं। तो आप इसमें मेहनत इसका सही आंसर लगा दीजिए। इसके बाद दिया गया है अब्राहम लिंकन ने पत्र किसके नाम पर लिखा था, तो यहाँ पर शिक्षक के नाम पर इसका आपको आंसर लगा देना है, शिक्षक के नाम पर लिखा था। फिर इसके बाद प्रश्न क्रमांक 2 में रिक्त स्थान यानी कि खाली स्थान पूछे गए हैं। रन फॉर यूनिटी मैराथन दौड़ खालिस्तान किलोमीटर लंबी थी, तो यहाँ पर आपको बताना है 3 और 30 दो आंसर यहाँ पर दिए गए हैं, जिसमें से तीसरा आंसर सही हो गया यानी कि 3 होगा। ठीक है, विश्व का सबसे बड़ा अंतरिक्ष संस्थान खालिस्तान है, तो इसरो है। ठीक है, यहाँ पर इसरो और नासा दोनों लगे हैं, तो इसमें से आपको क्या लगाना है, नासा इसका सही आंसर होगा। ठीक है, तो आपको क्या लगा देना है, नासा। इसके बाद है सत्य असत्य, निम्न कथनों के सत्य असत्य लिखिए। तो यहाँ पर देखिए पहला सत्य है, ठीक है, हरी घास में चलना स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है, तो यहाँ पर आप क्या लगा दीजिए, सत्य लगा दीजिए। ठीक है, फिर शहर के निवासी को गैस की रोटियाँ व ग्लास भरकर लस्सी ही चाहिए जिसमें वो खुश हो जाए, तो ये भी सत्य है। ठीक है, तो दोनों सत्य होंगे। इसके बाद आता है एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर, प्रश्न क्रमांक 4। तो इसमें देखिए दिए गए शब्द पर आधारित मुहावरे का प्रयोग करना है, जिसमें से बिल्ली, सांप और ऊँट तीन दिए गए हैं। तीन शब्द अपन को क्या करना है, यूज करके मुहावरे यानी कि वाक्य में प्रयोग करना है। ठीक है, इन मुहावरे का। तो देखिए इसका का का आंसर। ठीक, तो जल्दी से लिख लीजिए प्रश्न क्रमांक 4। पहले देखिए यहाँ पर बिल्ली का प्रयोग किया गया है, मनोज ने पुलिस को देखा तो वह भीगी बिल्ली बन गया। ठीक है, फिर इसके बाद सांप है, अपने पड़ोसी के घर रौनक देखकर रमिया के कलेजे पर सांप लौटने लगा। इस प्रकार आपको वाक्य में प्रयोग करना था। इसके बाद ऊँट है, तो ये वाला भी देख लीजिए और इसको नोट कर लीजिए। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक 5। अब प्रश्न क्रमांक 5 की बात करें, जिसमें अपन को क्या करना है, नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर लिखना है। ठीक है, अब यहाँ फर्स्ट का नंबर का दिया गया है, भारतीय जवान के बारे में कोई 3 वाक्य लिखना है अपन को। तो देखिए फर्स्ट वाला देख लीजिए, यहाँ पर इसको नोट कीजिए। देखिए 3 वाक्य लिखना है तो का नंबर का उत्तर लिखिए। देखिए यहाँ पर 1 2 तीनों वाक्य को नोट कर लीजिए आप जल्दी से। भारतीय जवान हमारे देश की शान है, देश की शान की खातिर ये हंसते हंसते अपनी जान लुटा देते हैं, देश के जवान ही देश के असली हीरो होते हैं। तो तीनों वाक्य नोट कर लीजिए। इसके बाद है खा नंबर का। खा नंबर में देखिए पूछा गया है नीचे लिखे गए स्वाद अनुसार आपके जो भी व्यंजन पसंद है उनके नाम लिखना है। अब ये क्वेश्चन आपको अपने अनुसार करना है, आपको क्या पसंद है, मीठा में क्या पसंद है, नमकीन में क्या पसंद है और खट्टा में क्या पसंद है। तो एग्जाम्पल के थ्रू आपको देखिए इस प्रकार लिखना है, जैसे कि मीठा में रसगुल्ला, मीठा फेक, ठीक है, केक, ठीक है, इस प्रकार जो भी आपको पसंद हो। और नमकीन में पोहा, समोसा, पकौड़ा और खट्टा में इमली, दही, इस प्रकार आपको लिखना है। आप अपने अनुसार इनको कर लेना है। ठीक है, या तो आप ये भी लिख सकते हो। इसके बाद प्रश्न क्रमांक छः है जिसमें पूछा गया है, कल्पना करें कि आप मंगल ग्रह पर हैं, यानी कि मान लेना है कि आप यदि मंगल ग्रह पर हैं तो सरल शब्दों में अपनी कल्पना को कलमबद्ध कीजिए। ठीक है, तो इस प्रकार आपको इसका आंसर लिखना था, तो इसे नोट कर लीजिए। प्रश्न क्रमांक छः का उत्तर है। तो इसे जल्दी लिखने के बाद आता है प्रश्न क्रमांक सात। प्रश्न क्रमांक सात में पूछा गया है, अपने मित्र को जन्मदिन की बधाई देते हुए एक पत्र लिखना है। चार अंक का क्वेश्चन है, अच्छे से करना है। तो देखिए इस प्रकार आपको अच्छे जमा कर लिखना है, साफ स्वच्छ राइटिंग में, और यहाँ पर डेट अपने अनुसार डाल देना है। ठीक है, एड्रेस डेट आपको अपने अनुसार डालना है। यहाँ पर मित्रवर रोहित, यानी कि अपना जिसको लिखना है वो नाम लिख देना है और नमस्ते कर लेना है। इसके बाद आप लिखना स्टार्ट करें। ठीक है, तो इस प्रकार आपको लिखते जाना है। तो लिखते जाइए जल्दी से, या आप स्क्रीनशॉट लेकर भी लिख सकते हो या वीडियो को रोक रोक कर भी आप नोट कर सकते हो। तो इसे जल्दी से लिख लीजिए। इसके बाद लास्ट में आपको ऐसा लिख देना है और यहाँ पर अपना नाम डाल देना है। ठीक है, तो ऐसा करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। और आपको इस वीडियो से यदि थोड़ी सी भी हेल्प मिली तो वीडियो को ज़रूर शेयर करें। और आप स्क्रीन पर वीडियो देख पा रहे होंगे, आप जो भी वीडियो देखना चाहते हो डायरेक्ट क्लिक करके देख सकते हो। और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Thank you.